कि हलो दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह नया वीडियो और आप इस वीडियो में देख रहे हैं यह जो लाइने रखी हुई है यह पाइप में विक्टस की और टाफ फ्लोर पर फिटिंग चल रही है और इस फिटिंग को विदाउट लिप्ट से ऊपर कैसी चढ़ाते हैं आज हम आपको यह दिखाएंगे बने रही हमारे वीडियो के अंत तक विदाउट लिप्ट से हम लोग पाइप किस तरह ऊपर चढ़ाते हैं और देखिए पाइप कहा जा रहा हैं यह भी आपको दिखा रहा हैं कितने ऊपर पाइप जाएंगे जैसा कि आप देख रहा हैं यह नाइंध फ्लोर की हाइस्ट बेंडिंग बनी हुए जैसा यह आप देख पा रहा हैं यह देखिए टाउप फ्लोर पर पाइप जाने हैं और अब हम आपको दिखाएंगे पाइप किस तरह ऊपर जा रहा है आप इस चीज की मदद से पाइप नाइंध फ्लोर तक ले जा जैसा कि आप देख रहे हैं यह बंडल उस साइड रखा जा रहा है और अब इस बंडल को अच्छी तरीके से बांदेंगे कि यह देखिए यहां पर इस सरीय लगा दी गई है इसको थोड़ा से यू साइड से बनाया जाता है और इस पर गांट लगाएंगे अच्छे से अच्छे से इसको टाइड कर देते हैं यह देखिए डबल गांट लग गई है अब यह बंडल आराम चड़ा जाएगा इसके अंदर चार इंची सी पीवीची का पाइप है जो टेरिस पर टंकी के फिटिंग के लिए चड़ रहा है पाइप कि देखिए अब बंडल को खड़ा किया जा रहा है कि जिस पर चार आदमी लगते हैं तीन आदमी इसको खीचेंगे और एक आदमी तो नीचे सपोर्ट लगा देगा जिससे बंडल सीधा हो जाएगा कि इस बंडल को ऊपर ले जाते हुए थ्वाज प्राब्लम तो होता ही है क्योंकि वेटेड होता है और इसका वेट पोट्टी केजी सम्थिंग होता है कि यह देखिएगा अभी काफी बांकि यह उपर जाने के लिए चली अब हम आपको उपर दिखा देते हैं क्योंकि यहां से नहीं समझ में आएगा कि इस तरह उपर यह बंडल जा रहा है कि दोस्तों आप देखिए यह दो तरह वाल में यह सरीया की छण है जो फंसा दी गए है और इस पर यह जो बंदी हो यह पुली है पुली की मदश से सारे पाइप के बंडल ऊपर आ सकते हैं और इनका ऊपर आना बहुत ही इजी है आप नाइन्थ हो या नाइन्टीन फ्लोर हो आराम से ऊपर आ जाते हैं कि जैसा कि आप देखना है यह पाइप बंडल आ गया और हमने बताया इसका वेट 14 केजी है ह HEY GTo ौरा उपर आना इजी भी नहीं है उब चाहिए इतने बंडल इस पुली के मदश से से 940 अगय है लाघ्रा में अध्या की और चांव फ्लोर तक बंडल लाने के लिए इस पुली का इस्तेमाल करिए यह देखिए ये पोली लगी हुए इसी की मतद से इतने सारे बंदल उपर आये हुए है कि ये देखिए दोस्तों चार लोगों की मतद से इस उपर ये सारे बंदल आये हुए हैं थोड़ा सब वेटेड बंदल यह देखिए दोस्तों ऊपर के तरफ पाइब का बंडल आता हुआ नीचे के तरफ इसको दाबो नीचे तरफ दाबो गया जाएगा अपने आप अराम से इसको साथ कर के थोड़ा अराम से इसको साथ कर के थोड़ा झाल झाल